राहुल जी, यही पूछना चाह रही थी कि जेपीसी की मांग पर क्या विपक्ष के तमाम पार्टियों से भी आपकी बात हुई है? इस पर आप कोशिश करेंगे आने वाले सत्र में?
हाँ, जेपीसी, जेपीसी, जेपीसी is important, JPC होनी चाहिए, मगर अब सवाल यह है कि अदानी जी जेल के बाहर क्यों हैं? अगर कोई भी क्राइम करता है तो Narendra Modi का कहना है वो उसको अंदर कर देते हैं। और ये जो व्यक्ति हैं जिनको अमेरिकन एजेंसी ने कहा है कि इन्होंने क्राइम किया है, और अमेरिकन एजेंसी ने कहा है कि इन्होंने हिंदुस्तान में क्राइम किया है, ब्राइब्स दी हैं, पावर को महंगा बेचा है, ये सब वहां बोला जा रहा है और प्रधानमंत्री यहां कुछ नहीं कर रहे हैं। और मैं आपको बताता हूं कुछ नहीं कर सकते। अगर वो करना भी चाहें वो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो अदानी जी के कंट्रोल में है। ये मेरा मेन मैसेज देश को ये है, जेपीसी है, अदानी जी के अरेस्ट है, मगर मैं जनता को कहना चाहता हूं आप नोट कीजिए, स्कैम किया है 2000 करोड़ रुपए का, मगर मैं आपको गारंटी देके कह रहा हूं ये व्यक्ति ना अरेस्ट होगा ना इस पे इन्वेस्टिगेशन होगा, क्योंकि प्रधानमंत्री इसके साथ जुड़े हुए हैं।
मौसमी।
राहुल जी, आपने कहा कि प्रधानमंत्री की प्रधानमंत्री की एक तरीके से साठगांठ है और लगातार आपका जो स्टैंड है वो विंडिकेट कहीं ना कहीं हुआ। अ, क्या आपको लगता है, क्योंकि आप कह रहे हैं कि इनको अरेस्ट होना चाहिए भारत में भी, अ, जो राज्य सरकारें हैं और अ, जो रिपोर्ट आई है, जो फैसला आया, उसमें भी कई राज्य सर, सरकारों की संलिप्ति है जिन्होंने जिन्होंने ब्राइब ली है, तो क्या जो राज्य सरकारें हैं, चाहे वो कर्नाटक सरकार हो, तेलंगाना ने एमओयू साइन किया 2024 इकोनॉमिक फोरम में, क्या प्रोएक्टिव कदम लेके आप अपनी सरकारों को संदेश देंगे कि इन्वेस्टमेंट ठुकराया जाए?
हाँ, बिल्कुल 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 अदानी जी का अरेस्ट होना चाहिए और जो भी इस मामले में इन्वॉल्व है उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, चाहे वो कहीं का भी हो, कोई भी हो।
हाँ सिद्धार्थ।
आपने स्टेट्स के नाम लिए, अ, राजस्थान भी इसमें इन्वॉल्व है। अ, कुछ ही महीने पहले बीजेपी की सरकार ने इसी तरीके का कॉन्ट्रैक्ट राजस्थान में किया, and which is the other state, And Maharashtra में भी बीजेपी की सरकार ने ऐसा ही कॉन्ट्रैक्ट किया है।
Maharashtra.
वही कॉन्ट्रैक्ट छत्तीसगढ़ में था। तो मेरा कहना है जहां भी ये हुआ है, चाहे ऑपोजिशन की सरकार हो चाहे बीजेपी की सरकार हो, इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, पनिशमेंट होनी चाहिए। मगर मेन बात है जो किंग पिन है, जो सेंटर है, उसको जेल में जाना चाहिए, अरेस्ट होना चाहिए और उसका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, इंटरोगेशन होना चाहिए, पता लगाना चाहिए कि इसके पीछे कौन है।
आ, सर आप कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार किया है अडानी ग्रुप ने और
हाँ सिद्धार्थ।
नहीं, मैं नहीं कह रहा हूं, नहीं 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 नहीं, नहीं सुनिए, नहीं नहीं, आप, आप क्लियर रहिए, मैं नहीं कह रहा हूं।
जो इन्वेस्टिगेशन जो सामने सामने बात आ रही है।
यूनाइटेड स्टेट्स में इन्वेस्टिगेशन हुआ है, एफबीआई ने इन्वेस्टिगेशन किया, किया है, एफबीआई कह रही है। मैं पहले से रिपीट करता जा रहा हूं कि अदानी जी हिंदुस्तान में रोज भ्रष्टाचार कर रहे हैं, मगर ये अमेरिका की फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने कहा है।
जी। तो क्या सर अब अब जो विपक्ष की सरकारें हैं जहां जहां पर अडानी की के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनका भी अब रिव्यू होना चाहिए कि किस चीजों से दिए गए हैं और क्या बॉयकॉट करेगा विपक्ष?
मैंने, मैंने, मैंने कल दो तीन दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिल्कुल साफ कहा है, जहां भी करप्शन है वहां पे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, मगर इन्वेस्टिगेशन अदानी जी से शुरू होगी और जब तक अदानी जी अरेस्ट नहीं होंगे तब तक क्रेडिबल बात नहीं बनेगी। तो शुरुआत वहां से है, अदानी जी को अरेस्ट कीजिए, उनका इंटेरोगेशन कीजिए और फिर जो भी इसमें इन्वॉल्व है पकड़िए। और एंड में मैं आपको बता रहा हूं, Narendra Modi जी का नाम निकलेगा, क्योंकि बीजेपी की पूरी की पूरी फंडिंग, पूरा फंडिंग स्ट्रक्चर इस व्यक्ति के हाथ में है। इसीलिए प्रधानमंत्री चाहें भी कुछ नहीं कर सकते। एक प्रकार से अदानी जी ने हिंदुस्तान को हाईजैक कर लिया है, हिंदुस्तान अदानी जी के ग्रिप में है, इसलिए उनके हिंदुस्तान के एयरपोर्ट्स, पोर्ट्स, डिफेंस इंडस्ट्री, ये पार्टनरशिप है। एक तरफ Narendra Modi जी और एक तरफ अदानी जी। और मैं आपको यहां कह रहा हूं कि Narendra Modi जी अदानी को अरेस्ट नहीं कर सकते हैं। कैपेबिलिटी नहीं है हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री की कि वो अदानी जी को अरेस्ट करें, क्योंकि जिस दिन उन्होंने अदानी जी को अरेस्ट किया उस दिन वो भी जाएंगे।
हाँ संजीव।
Rahul ji, you've been raising this issue relentlessly over the past many months, but nothing has happened. So how do you intend to, how do you intend to, in India nothing has happened.
No, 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 you're misunderstanding.
So how, let me com- complete the question.
You're, हाँ,
So how do you intend to intensify this demand of yours, and also whether, you know, you've been demanding more scrutiny by, uh, by the parliament of Indian institutions. So how do you
no, you're, you're missing the point. See, uh, it is not that nothing has happened. The Prime Minister's credibility has been destroyed, right? We are working. We know that there is going to be no government institution that is going to help put Mr. Adani where he belongs. We know that because the entire government is controlled by the Prime Minister. But what we are doing, and we have done very successfully, is prove to every single Indian youngster, that Mr. Adani and Mr. Modi are the same thing, that Mr. Modi is corrupt, that Mr. Adani is his bagman. This is proved, right? And now what we are going to do, as I've already mentioned, slowly, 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 we are going to find different people in this network and expose them to you. We have already exposed to you one lady called Madhabi Buch. We have also shown you how she is connected to Mr. Adani. And we are going to show you vast number of other people who are involved in this thing. By the end of it, India will know who are the people, every single one of them, who have hijacked this country. So we are working for the opposition. We are working, we are doing our job. Our job is to make the people of India aware what is going on, right? That's what we are doing. And I must say that the team that is working is doing a phenomenal job. We are working in the Congress party, other opposition parties are working. There are many, many people who are, you know, uh, activists who are working. And I guarantee you that this structure is going to collapse. It's not going to survive. And it's a, it's a testament to the, the work being done that the United States has done what it's doing. This is not, don't think that nothing is happening. This is flawed. We have completely obliterated Mr. Narendra Modi's image.
हाँ नीरज, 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 नीरज।
आपने कहा, आपने कहा कि हम, आपने कहा कि हम बहुत दिनों से ये अदानी जी का मुद्दा उठा रहे हैं और आपने कहा कि कुछ हो नहीं रहा है, और मैं इसको हिंदी में दोहराना चाहता हूं, ये गलत है, बहुत कुछ हो रहा है। जो Narendra Modi जी की जो क्रेडिबिलिटी थी उसको हमने चूर चूर कर दिया है। पूरा देश जानता है कि Narendra Modi और अदानी जी एक हैं। पूरा देश जानता है कि इंडिया में अदानी जी सेफ हैं और उसका कारण Narendra Modi है। और आप ये मत सोचिए कि हम इस बात को छोड़ देंगे। हम आस्ते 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 देश को ये पूरा का पूरा नेटवर्क दिखा देंगे, ये कौन लोग हैं, कहां बैठे हैं, किस किस स्ट्रक्चर में बैठे हैं। माधवी बुच हमारा पहला उदाहरण था। हमने दिखाया कि माधवी बुच ने अपना काम नहीं किया, उसका कारण था, उसका कारण भ्रष्टाचार था, उसका कारण कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था। हमने दिखाया, उनको हटाया नहीं गया है, बट देश जानता है और हिंदुस्तान का हर रिटेल इन्वेस्टर जानता है कि Madhabi Buch is corrupt and Madhabi Buch is protecting Mister Adani.
Rahul ji, Rahul ji, Rahul ji, Neeraj हूँ न्यूज 18 इंडिया से।
हाँ नीरज, नीरज।
आप लगातार इस मसले को कांग्रेस पार्टी उठाते रहते वीडियो के माध्यम से, इस मंच के माध्यम से। ये जो दस्तावेज आए हैं उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने तीन सवाल खड़े किए हैं जो आपके सामने मैं रखता हूं। एक ये कि अभी तक ये एलिगेशन है, आरोप प्रूफ नहीं हुआ है, दोषी नहीं हुआ है। दूसरा, आपने खुद कह दिया कि चार जो अपोजिशन स्टेट को पैसे दिए गए, बीजेपी ने यह भी कहा, उस पर क्या कार्रवाई होगी, क्या कार्रवाई करेंगे, आपने इसका जवाब तो दे दिया। और तीसरा उन्होंने सवाल ये खड़ा किया है कि क्योंकि संसद का सत्र आने वाला है, 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप आने वाले हैं, इसकी टाइमिंग को लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। और ये जो, जो अमेरिका से जो दस्तावेज है, जी जी जी, जो जी जी जो बीजेपी ने कहा वो मैं आपके सामने रख रहा हूं।
क्या क्या सवाल है भाई? जो अमेरिका ने अमेरिका ने इन्वेस्टिगेशन किया, हाँ ठीक है,
तो ये तीन सवाल है, एक का जवाब आपने दे दिया है कि कोई भी राज्य हो उस पर कार्रवाई हो, बाकी दो के जवाब दे।
तो आप बीजेपी के सवाल यहां क्यों रख रहे हो?
नहीं नहीं, ये सवाल हमारा है राहुल जी।
नहीं, आप आप बीजेपी के हो क्या?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं हूं।
तो फिर बीजेपी के सवाल हमारे प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्यों रख रहे हो?
नहीं नहीं राहुल जी, राहुल जी मैं आपके सामने सवाल कर रहा हूं, एक जर्नलिस्ट का सवाल है, और आप कांग्रेस के सवाल भी बीजेपी के समक्ष हम लोग ऐसे ही रखते हैं।
नहीं, अभी आपने बोला बीजेपी का सवाल सवाल है।
आप बार बार किसी, नहीं नहीं, आप सुनिए, मेरे सवाल का जवाब दीजिए जो उन्होंने कहा।
नहीं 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 नहीं, देखिए मुझे बोलने दीजिए। आपने आपने सवाल पूछा, मैं बोल रहा हूं, आपका जवाब, आपका सवाल का जवाब दे रहा हूं।
बिल्कुल हाँ, ये मेरा सवाल है, बीजेपी का नहीं, मेरा सवाल है।
देखिए, नहीं, आपने अभी दो मिनट पहले कहा कि ये बीजेपी के सवाल हैं, आपने ही स्वयं, ब्रदर, आपने स्वयं बोला।
बीजेपी, यस, बीजेपी का, बीजेपी, बीजेपी ने इसको रखा है सामने इस मसले पे, मैंने ये कहा है।
नहीं, जवाब देने जवाब
नहीं नहीं, आपने बोला ये बीजेपी के सवाल हैं और मैं पूछ रहा हूं। I know, but I am just stating a fact. He said that he said that they are BJP's questions.
yes.
It's interesting to me that the media is asking BJP's questions to the opposition. It's interesting. But anyway, I will leave that. जहां तक आ, बाकी स्टेट्स की इशू है, मैंने कह दिया है कि जहां भी करप्शन हुआ है वहां लोगों को पकड़िए, अंदर कीजिए, इन्वेस्टिगेशन कीजिए। ट्रंप का आना जाना वो अलग बात है। देखिए, ये इन्वेस्टिगेशन पुरानी इन्वेस्टिगेशन है और ये सिर्फ एक ये एक एस्पेक्ट है अदानी जी का। अदानी जी सिर्फ पावर प्रोजेक्ट्स में नहीं है, अदानी जी ने मोदी जी की मदद से बांग्लादेश में काम किया है, वहां इन्वेस्टिगेशन शुरू हुआ है। श्रीलंका में वहां पे इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है, डिफेंस, हाँ, केन्या में।
कीनिया।
तो ये ये पैटर्न है जहां प्रधानमंत्री कहीं जाते हैं, हिंदुस्तान की सरकार की क्रेडिबिलिटी को लाइन पे डालते हैं एंड then Adani जी को बिजनेस दिलवाते हैं। तो देखिए, सच्चाई तो आएगी आएगी और हम पीछे छोड़ने वाले हैं नहीं, ठीक है। तो I am confident we will work slowly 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 and end में we will dismantle this structure.